हेलो दोस्तों, आज है 15 दिसंबर, मतलब जो आज तीन आईपीओ ओपन थे, मेडप्लस का आईपीओ, डाटा पैटर्न का आईपीओ और तीसरा है एचपी एडेसिव का आईपीओ। मेडप्लस के आईपीओ में अप्लाई करने के लिए तीसरा और आखिरी दिन था, और डाटा पैटर्न के आईपीओ में अप्लाई करने के लिए दूसरा दिन था और एचपी एडेसिव के आईपीओ में अप्लाई करने के लिए पहला दिन था। तो इन तीनों आईपीओ को टोटल कितने गुना सब्सक्रिप्शन मिला है? हालांकि दोस्तों जो मेडप्लस के आईपीओ का जो मैं सब्सक्रिप्शन का अपडेट वगैरह देता हूं, 12 बजे सब्सक्रिप्शन और ग्रे मार्केट का प्रीमियम का अपडेट, उसका मैं वीडियो नहीं दे पाया, उसका मैंने Telegram पर आपको अपडेट दे दिया था। दोस्तों मैं वीडियो इसीलिए नहीं दे पाया, अभी क्या है थोड़ा मैं बिजी चल रहा हूँ, पापा आउट ऑफ सिटी गए हुए हैं, तो मुझे क्या है शॉप पे थोड़ा ज़्यादा टाइम देना पड़ रहा है। अब आप सोच रहे होंगे मेरी किसकी शॉप है, तो मेरे स्वीट्स एंड नमकीन होती है उनकी शॉप है, जो राजस्थान में जनरली होती है स्वीट्स एंड नमकीन की शॉप, उस तरह की मेरी एक शॉप है। उसका भी मैं कभी आपको टूर करवाऊंगा कि कैसी है मेरी शॉप। तो थोड़ा बिजी होने के कारण मैं आपको वीडियो का अपडेट नहीं दे पाया। मुझे पता है कि सबके लिए ज़रूरी है वीडियो का अपडेट, सब्सक्रिप्शन और ग्रे मार्केट का प्रीमियम। इससे क्या है कि आपको काफ़ी हेल्प हो जाती है और शॉर्ट वीडियो के अंदर आपको काफ़ी सारी जानकारी मिल जाती है। तो अब कल से आपको रेगुलर अपडेट मिलते रहेंगे और काफ़ी सारी जानकारियां मिलती रहेगी। तो अब दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं मेडप्लस के आईपीओ को टोटल कितने गुना सब्सक्रिप्शन मिला है। आज उसके लिए आखिरी दिन था इस आईपीओ में अप्लाई करने के लिए। तो दोस्तों मेडप्लस का जो आईपीओ है टोटल सब्सक्राइब हुआ है बावन पॉइंट उनसाठ गुना, बहुत ही जबरदस्त सब्सक्राइब हुआ है तीसरे दिन। और दोस्तों आप लोगों में से किन किन लोगों ने इस आईपीओ में अप्लाई किया है मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। और इसका क्यूआईबी पोर्शन जो सब्सक्राइब हुआ है एक सौ ग्यारह पॉइंट नब्बे गुना, काफी जबरदस्त सब्सक्रिप्शन है क्यूआईबी पोर्शन से। और इसका जो एनआईआई पोर्शन सब्सक्राइब हुआ है पिचासी पॉइंट तैंतीस गुना। और दोस्तों इसका जो रिटेल पोर्शन सब्सक्राइब हुआ है पांच पॉइंट चौबीस गुना और एप्लीकेशन वाइज जो रिटेल पोर्शन सब्सक्राइब हुआ है चार पॉइंट इक्यासी गुना, मतलब पांच लोगों में से एक लोग को इसका अलॉटमेंट मिलना तय है। और दोस्तों इसका जो एम्प्लॉय पोर्शन सब्सक्राइब हुआ है तीन पॉइंट जीरो पांच गुना, बहुत ही जबरदस्त और बम्पर सब्सक्रिप्शन हमें देखने को मिला है इस आईपीओ पर। और दोस्तों इसकी ग्रे मार्केट के प्रीमियम पर मैं आपको शाम को अपडेट दे दूंगा। और दोस्तों इसकी जो लिस्टिंग गेंस पर थोड़ा बहुत चांस जो था फिफ्टी फिफ्टी का था, कारण उसका है कि मार्केट थोड़ा डाउन चल रहा है और काफ़ी ज़्यादा आईपीओ एक साथ हैं, तो सबके ग्रे मार्केट के प्रीमियम पर थोड़ा थोड़ा दबाव है, इस कारण लिस्टिंग गेंस अच्छा मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता है। फिर दोस्तों डाटा पैटर्न के आईपीओ में अप्लाई करने के लिए दूसरा दिन था, तो दूसरे दिन ये टोटल सब्सक्राइब हुआ है सात पॉइंट अड़सठ गुना, काफी अच्छा सब्सक्रिप्शन मिला है दूसरे दिन। तो दोस्तों आप लोगों में से किन किन लोगों ने डाटा पैटर्न के आईपीओ में अप्लाई कर दिया है? और दोस्तों मेरी बात करें तो मैंने डाटा पैटर्न के आईपीओ में अप्लाई कर दिया है। और दोस्तों इसका जो क्यूआईबी पोर्शन सब्सक्राइब हुआ है जीरो पॉइंट बानवे गुना और एनआईआई पोर्शन जो सब्सक्राइब हुआ है पांच पॉइंट बीस गुना। और दोस्तों क्यूआईबीज और एनआईआई तीसरे दिन बहुत ही जबरदस्त और बम्पर सब्सक्राइब करेंगे क्योंकि इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम बहुत ही जबरदस्त चल रहा है। और दोस्तों इसका जो रिटेल पोर्शन सब्सक्राइब हुआ है बारह पॉइंट बयालीस गुना, बहुत ही जबरदस्त सब्सक्रिप्शन है रिटेल पोर्शन द्वारा। और दोस्तों ये टोटल सब्सक्राइब हुआ है सात पॉइंट अड़सठ गुना, बहुत ही जबरदस्त सब्सक्राइब हुआ है दूसरे दिन। और दोस्तों अब बात करते हैं एचपी एडेसिव के आईपीओ के सब्सक्रिप्शन की, तो उसको जो Total Subscription मिला है पहले दिन तीन पॉइंट अड़तालीस गुना। दोस्तों इसका इश्यू साइज काफी छोटा है, इस कारण इसको पहले दिन तीन पॉइंट अड़तालीस गुना सब्सक्रिप्शन देखने को मिला है।
क्यूआईबी पोर्शन जीरो गुना, एनआईआई पोर्शन जो सब्सक्राइब हुआ है जीरो पॉइंट अड़तीस गुना और दोस्तों इसका जो रिटेल पोर्शन सब्सक्राइब हुआ है अठारह पॉइंट सत्तावन गुना। रिटेल पोर्शन बहुत ही जबरदस्त सब्सक्राइब हुआ है। हालांकि जो इसका रिटेल पोर्शन है वो सिर्फ दस परसेंट का है, तो उस हिसाब से इसका जो रिटेल पोर्शन काफी जबरदस्त सब्सक्राइब हुआ है। तो इसका जो इश्यू साइज काफी छोटा है, इस कारण हमें जो सब्सक्रिप्शन के फिगर्स हैं वो थोड़े ज्यादा नजर आ रहे हैं। बाकी इस पर पैसे अभी लगभग उतने ही लगे हैं। और दोस्तों आप लोगों में से किन किन लोगों ने एचपी एडहेसिव के IPO में अप्लाई किया है मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। तो दोस्तों हमारा वीडियो, हमारी जानकारी अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे और भी जानकारी रिलेटेड वीडियोस हमारे चैनल पर आपको मिलते रहेंगे। और दोस्तों शाम को मैं ग्रे मार्केट के प्रीमियम पर आपको अपडेट दे दूंगा। तब तक के लिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस के अंदर।